हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपनी वेबसाइट को जो है ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और उसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने इसके बारे में ऑलरेडी एक प्रीवियस वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने आपको बताया था कि वो कौन से फैक्टर्स होते हैं जो आपकी वेबसाइट की स्पीड बढ़ाने में या फिर उसको ऑप्टिमाइज़ करने में यूजफुल होते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप अपनी वेबसाइट को जो है प्रैक्टिकली ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और उसकी स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम जो है अपनी एक वेबसाइट को देख लेते हैं जिसको हमने ऑप्टिमाइज़ किया था। तो दोस्तों हम जो है अपनी वेबसाइट को लोड करते हैं। तो हमारी वेबसाइट है जैसे कि bombaytees डॉट कॉम। तो हम इस वेबसाइट का यूआरएल एंटर करेंगे और दोस्तों जैसे ही मैं एंटर करता हूँ तो मेरी वेबसाइट जो है तुरंत लोड हो जाएगी। तो जैसे कि दोस्तों कह सकते हैं कि हमारी जो वेबसाइट की लोडिंग स्पीड है वो काफ़ी अच्छी है। अगर दोस्तों मैं इसकी कैटेगरीज ब्राउज करता हूँ तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी जल्दी लोड हो रहे हैं। अगर इसकी जो है पेज लोडिंग टाइम देखते हैं कि कितना इसका पेज लोडिंग टाइम है, तो इसके लिए दोस्तों हम जो है पिंगडम टूल और जीटी मैट्रिक्स दोनों पे देखेंगे। तो यहाँ पे जो है पिंगडम टूल में हम अपनी वेबसाइट के यूआरएल को पेस्ट करते हैं। जो टेस्ट सर्वर है उसको हम जो है एशिया सेलेक्ट करते हैं और उसको दोस्तों स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप जो है नीचे इसके स्कोर्स देख सकते हैं, इसका पेज लोडिंग टाइम कितना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे दिखाया गया है कि हमारा जो वेबसाइट लोड हो चुका है 1.84 सेकंड्स में। वहीं दोस्तों अगर इसको जीटी मैट्रिक्स पे इसकी स्पीड देखेंगे तो जीटी मैट्रिक्स पे आप देख सकते हैं ये टाइम बता रहा है यहाँ पर 5.7 सेकंड, क्योंकि दोस्तों ये प्राइमरी टेस्ट था, मतलब फर्स्ट टेस्ट है। अगर इसको सेकंड टाइम आप टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो काफ़ी अच्छी स्पीड यहाँ पे दिखाएगा। यहाँ पे दोस्तों पेज स्पीड स्कोर देख सकते हैं, यहाँ पर ए है जो कि 99% है, वहीं Y slow page speed score है इसका 90%। अगर आप नीचे चेक करेंगे तो इसके सारे जो बार्स हैं वो सारे ग्रीन में दिखाई दे रहे हैं, मतलब जितने भी इसके पैरामीटर्स हैं वो सारे फुलफिल हो रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा जितना आपका वेबसाइट ऑप्टिमाइज रहेगा उतना ही गूगल आपकी वेबसाइट को रिकमेंड करेगा सभी यूजर्स के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपकी वेबसाइट को फुल्ली आपको ऑप्टिमाइज करना होगा अगर आप अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों हम अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में चलते हैं और देखते हैं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट को जो है प्रैक्टिकली ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम अपनी वेबसाइट का एड्रेस यहाँ पर डालेंगे और एडमिन पैनल में चलने के लिए हमें यहाँ पर डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन लिखना होगा। तो जैसे कि दोस्तों हम अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में आ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए सबसे पहले जो आपके पास होनी चाहिए वो बेस्ट होस्टिंग होनी चाहिए। मतलब जो आप होस्टिंग यूज़ कर रहे हैं वो काफ़ी पावरफुल होनी चाहिए आपकी वेबसाइट को स्पीड अप या फिर बूस्ट करने के लिए।
तो दोस्तों मार्केट में काफ़ी सारी होस्टिंग्स हैं जो आप परचेस कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट के लिए कौन सी बेस्ट होस्टिंग रहेगी तो इसके बारे में मेरा वीडियो देख सकते हैं, जहां पर मैंने आपको बताया कि कैसे आप अपनी वेबसाइट के लिए एक बेस्ट होस्टिंग चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मार्केट में काफ़ी सारी जैसे कि होस्टिंग्स है, जैसे गोडैडी है, साइट ग्राउंड है, बहुत सारी होस्टिंग्स हैं जो आप परचेस कर सकते हैं। तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा अगर आप एक अपनी वेबसाइट के लिए होस्टिंग परचेस करें तो आप परचेस कर सकते हैं साइट ग्राउंड से, जो कि दोस्तों काफ़ी एक बेस्ट होस्टिंग मानी जाती है wordpress website के लिए। जैसे कि यहाँ पर आप इसके प्लान्स देख सकते हैं कि कितने प्लान्स में आपको जो है इनकी होस्टिंग्स मिलेंगी। जैसे कि 3.95 डॉलर्स पर मंथ है, 5.95 डॉलर्स पर मंथ है, 11.95 डॉलर पर मंथ है। तो दोस्तों ये होस्टिंग आप जो है परचेस कर सकते हैं यहाँ से। अगर जैसे कि दोस्तों आप ये होस्टिंग के प्राइस को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो या फिर होस्टिंग परचेस करने में आपको कोई दिक्कत आ रही है तो दोस्तों सेम होस्टिंग service आप हमारी वेबसाइट से परचेस कर सकते हो, जो कि है वूचैम्प डॉट कॉम, जहाँ पर सेम होस्टिंग service आपको जो है काफ़ी रीजनेबल प्राइस में आपको दी जाएगी। जैसे कि 149 पर मंथ है, 199 पर मंथ है और 599 पर मंथ है। तो दोस्तों सेम साइट ग्राउंड होस्टिंग आप जो है हमसे भी परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे आप होस्टिंग परचेस कर लेते हो, होस्टिंग परचेस करने के बाद दूसरी आपकी बात आती है एसएसएल सर्टिफिकेट और आपकी cdn की। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा साइट ग्राउंड होस्टिंग में दोनों service आपको मिलती हैं। जैसे कि आपको एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिलता है और आपको जो है cdn भी मिलता है क्लाउडफ्लेयर का, वो आपकी वेबसाइट पर आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों cdn एक्टिवेट करने के लिए आपको सिंपली आपकी होस्टिंग के सी पैनल में जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि है क्लाउडफ्लेयर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपका डोमेन आपने एक्टिवेट किया है, मतलब ऐड किया है इस होस्टिंग में, उस डोमेन के सामने दोस्तों एक बटन आ जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है एक्टिवेट फ्री। जैसे कि हमारा एक डोमेन है bombaytees डॉट कॉम, इसको आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है एक्टिवेट फ्री, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों हमारी जो वेबसाइट पे है cdn service एक्टिवेट हो चुकी है। अभी यहाँ पर जो है cdn रिलेटेड आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद दोस्तों आपकी वेबसाइट पे आपको जो है एसएसएल एक्टिवेट करना होगा। अगर दोस्तों आप अपनी तरफ से आपकी वेबसाइट पे एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेट कर पाते हैं तो वो आप कर सकते हैं, या दोस्तों आप अपनी होस्टिंग service प्रोवाइडर से बात करके ये सारी service एक्टिवेट करवा सकते हैं। तो दोस्तों एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेट होने के बाद और cdn service एक्टिवेट होने के बाद आपकी वेबसाइट के एडमिन पैनल में कुछ सेटिंग्स करनी होंगी। तो हम यहाँ पे दोस्तों अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में आ चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों कुछ प्लगइन्स आपको इंस्टॉल करनी होंगी। तो सिंपली हम जो है लेफ्ट हैंड साइड से आप plugin सेक्शन पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का लेआउट आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो plugin इंस्टॉल करनी है वो है एस जी ऑप्टिमाइजर। अगर दोस्तों आप जो है साइट ग्राउंड होस्टिंग यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों साइट ग्राउंड होस्टिंग में जो है इनकी इनबिल्ट कैशिंग है, तो उन्होंने एक जो है अपनी खुद की plugin डिज़ाइन की है उसके लिए। तो दोस्तों वो plugin आपको इंस्टॉल करनी है। तो मैं यहाँ पे तो मैं यहाँ पर जो है इस plugin का नाम सर्च करता हूँ। तो जैसे आप सर्च करेंगे दोस्तों पहला ही plugin आपको आ जाएगा। इस plugin को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं सिंपली इस plugin को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो दोस्तों हमारी ये plugin इंस्टॉल हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों हमें एक दूसरी plugin इंस्टॉल करनी है जो कि है डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइज।
तो वो plugin भी मैं जो है इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो दोस्तों अगर आप जो है साइट ग्राउंड होस्टिंग नहीं यूज़ कर रहे हैं, आप कोई दूसरी होस्टिंग यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए जो आप कोई भी कैशिंग plugin यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी जो है डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइज plugin आ चुकी है, इसको आप जो है इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों ये plugin भी हमारी वेबसाइट पर इंस्टॉल हो चुकी है। तो दोनों plugin को दोस्तों हम जो है एक्टिवेट कर लेते हैं। तो दोस्तों plugin एक्टिवेट करने से पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आपकी वेबसाइट पर ज़्यादा plugin नहीं होनी चाहिए। जितनी आपको ज़रूरी plugin है उतनी ही plugin आप अपनी वेबसाइट पर यूज़ करें। अगर आप ज़्यादा plugin आपकी वेबसाइट पर यूज़ करेंगे या फिर अननेसेसरी plugin यूज़ करेंगे जिनका कुछ काम नहीं है, तो वो आपकी वेबसाइट पर लोड क्रिएट करेंगे, उतनी वेबसाइट दोस्तों आपकी स्लो ओपन होगी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जो है कम से कम plugin आपकी वेबसाइट पर यूज़ करें। तो दोस्तों ये plugin जो है हम एक्टिवेट कर लेते हैं। तो इस plugin को हम जो है एक्टिवेट करते हैं पहले। इसके बाद दोस्तों हमें जो है एस जी ऑप्टिमाइजर plugin को एक्टिवेट कर लेना है। तो दोस्तों हमारी वेबसाइट पर दोनों plugin इंस्टॉल और एक्टिवेट हो चुकी हैं। ये plugin की सेटिंग्स करने से पहले हम अपने डेटाबेस की टेबल को ऑप्टिमाइज़ करना होगा। तो दोस्तों डेटाबेस के टेबल्स को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए या फिर डेटाबेस को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए हम अपनी वेबसाइट के सी पैनल में फिर से चलते हैं। तो दोस्तों हम जो है अपनी वेबसाइट के सी पैनल में आ चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको एक नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन मिल जाएगा P H P my admin, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का लेआउट यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा ये आपकी वेबसाइट का फुल डेटाबेस है, इससे आपकी वेबसाइट लिंक होती है। यहाँ पे दोस्तों आप छोटी सी भी गड़बड़ करते हैं तो आपकी वेबसाइट जो है टोटली डाउन हो जाएगी। तो दोस्तों आप जो भी यहाँ पे टास्क परफॉर्म कर रहे हैं तो मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप अपनी होस्टिंग service प्रोवाइडर से बात करके कोई भी टास्क यहाँ पे परफॉर्म करें। तो यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड में कुछ डेटाबेस आ जाएंगे जो आपने क्रिएट किए होंगे आपकी वेबसाइट को इंस्टॉल करने के टाइम पे। तो दोस्तों हमारा जो डेटाबेस है इसमें हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो आपके राइट हैंड साइड पर डेटाबेस टेबल्स आ जाएंगी। ये सारी टेबल्स को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सारी टेबल्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन है चेक ऑल का, तो इसको आपको यहाँ पे चेक ऑल कर देना है। यहाँ पे दोस्तों ड्रॉप डाउन मेन्यू में से आपको सिलेक्ट करना है ऑप्टिमाइज टेबल। जैसे ही दोस्तों आप ऑप्टिमाइज टेबल को सिलेक्ट करेंगे तो आपका डेटाबेस जो है फुल्ली ऑप्टिमाइज हो जाएगा, मतलब आपकी जो डेटाबेस टेबल्स हैं वो ऑप्टिमाइज हो जाएंगे। अभी दोस्तों हम जो है अपनी प्लगइन्स की सेटिंग्स करेंगे। तो प्लगइन्स की सेटिंग्स करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे जो प्लगइन्स आपने इंस्टॉल करी थी उनके ऑप्शंस यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है एस जी ऑप्टिमाइजर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप एस जी ऑप्टिमाइजर पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का लेआउट आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस इनेबल करने होंगे। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है सुपर कैशे सेटिंग्स, जिसमें आपको डायनेमिक कैशिंग है, तो इसको आपको इनेबल कर देना है। दोस्तों डायनेमिक कैशिंग इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर मेम कैश ये भी आपको इनेबल करना है। यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में आना है इन्वायरमेंट ऑप्टिमाइजेशन में। यहाँ पर दोस्तों इनेबल एच टी टी पी एस है, मतलब आपकी वेबसाइट जो है H T T P S network through open नहीं हो रही है। अगर आप फोर्सफुली आपकी वेबसाइट को जो है H T T P S network open करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं।
तो दोस्तों इनेबल HTTPS करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया गया है जीजिप कंप्रेशन, इसके आपको इनेबल कर देना है। जैसे कि दोस्तों ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि जीजिप कंप्रेशन क्या करता है। अगर दोस्तों जीजिप कंप्रेशन को आप जो है कोडिंग थ्रू भी अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इंटरनेट पे दोस्तों इसकी काफ़ी सारी कोडिंग्स अवेलेबल हैं। तो दोस्तों ये दोनों ऑप्शन आपको यहाँ पे नीचे इनेबल कर देने हैं, जैसे कि ब्राउजर कैशिंग और जीजिप कंप्रेशन। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फ्रंट एंड ऑप्टिमाइजेशन पे आना है। यहाँ पर आपको जो है पहला ऑप्शन दिया गया है मिनीफाई HTML आउटपुट, इसको आपको दोस्तों इनेबल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन है मिनीफाई जावा स्क्रिप्ट, इसको भी इनेबल कर देना है। यहाँ पर रेंडर जावा ब्लॉकिंग, इसको भी आपको इनेबल करना है। यहाँ पे दोस्तों CSS मिनीफाई करना है, इसको भी आपको जो है इनेबल करना है। मतलब ये जितने सारे ऑप्शंस हैं ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर इनेबल करने हैं। तो मैं दोस्तों वन बाय वन सारे ऑप्शंस यहाँ पर इनेबल कर देता हूँ। तो दोस्तों ये सारे ऑप्शंस हमारे इनेबल हो चुके हैं। अभी आपको जो है मीडिया ऑप्टिमाइज करना है, मतलब जो आपकी इमेजेस हैं उनको आपको ऑप्टिमाइज करना है। मीडिया ऑप्टिमाइजेशन में आपको ये ऑप्शंस इनेबल कर देने हैं, जैसे कि न्यू इमेज ऑप्टिमाइजेशन होगा, या फिर जो आपकी एग्जिस्टिंग इमेज है उनको आप ऑप्टिमाइज करना चाहते हो तो आप यहाँ पर स्टार्ट ऑप्टिमाइजेशन पर क्लिक करके कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको लेजी लोडिंग ये आपको इनेबल करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, अगर आपकी थीम सपोर्ट करती है लेजी लोडिंग फंक्शनलिटी तो वो आप इनेबल कर सकते हैं आपकी थीम के थ्रू। आपको यहाँ पर इनेबल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों आप दोनों जगह पर अगर इनेबल करेंगे तो आपकी जो फंक्शनलिटी है वो कॉन्फ्लिक्ट करेगी, आपकी वेबसाइट लोडिंग में इशूज़ क्रिएट होगा। तो दोस्तों मैंने वर्डमार्ट थीम इंस्टॉल किया है जहाँ पर ये फंक्शनलिटी ऑलरेडी सपोर्ट करती है मेरी थीम, तो मैंने वो सेटिंग्स जो है मेरी थीम के थ्रू इनेबल करके रखी है। तो मैं दोस्तों ये सेटिंग्स यहाँ पर इनेबल नहीं करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी एस जी ऑप्टिमाइजर की सारी सेटिंग्स हो चुकी हैं। इसके बाद दोस्तों आपको जो है डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइजर की सेटिंग्स करनी होंगी। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जैसे ही डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइजर पे क्लिक करते हैं तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको सिलेक्ट कर लेने हैं ये सारी चीज़ें ऑप्टिमाइज करने के लिए। तो ऑप्टिमाइज करने के लिए आपको यहाँ पे रन ऑल सिलेक्टेड ऑप्टिमाइजेशन इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये बेसिकली करता क्या है कि आपकी वेबसाइट पर जो भी ट्रेस का पेजेस हैं या फिर कमेंट्स हैं जो आपने अप्रूव नहीं किए हैं वो सारे यहाँ पर इसको डिलीट कर देता है। तो ये सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे रन ऑप्टिमाइजेशन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों आपने जो भी plugins आपके यहाँ पे डीएक्टिवेट करी थी या फिर डिलीट करी थी वो सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे टेबल्स में मिल जाएंगे। जो दोस्तों आपने plugins डिलीट करी थी उनके डेटा को आप यहाँ पे कंप्लीटली रिमूव कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो। और दोस्तों ये सारी सेटिंग्स को आप शेड्यूल करना चाहते हैं डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइजर की तो आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं ये सारी सेटिंग्स को। ये सारी सेटिंग्स आपकी शेड्यूल हो जाएंगी, मतलब हर दो हफ्ते में या फिर जब भी आप चाहते हैं उस टाइम पे ये क्लीन होता रहेगा। इसके बाद दोस्तों आपको डब्ल्यू पी ऑप्टिमाइजर पर यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन है कैशे, इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये कैशिंग service इनेबल करनी है। अगर आपकी ऑलरेडी डीएक्टिवेटेड है तो मैं इसको जो है इनेबल कर देता हूँ। इनेबल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों बाकी यहाँ पर कुछ भी सेटिंग्स आपको नहीं करनी है। मैं यहाँ पर दोस्तों सिर्फ इतनी ही सेटिंग्स करनी है आपकी वेबसाइट को बूस्ट या फिर ऑप्टिमाइज़ करने के लिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं हमारी वेबसाइट को चेक कर लेते हैं कि प्रॉपर लोड हो रही है कि नहीं। तो जैसे कि दोस्तों हमारी वेबसाइट जो है फुल्ली लोड हो रही है। अगर इसकी कैटेगरीज को हम क्लिक करते हैं तो वो भी सक्सेसफुल लोड हो रही है, मतलब काफ़ी फास्ट लोड हो रही है। अगर इसकी वेबसाइट की स्पीड को हम फिर से चेक करते हैं तो हम अपने यहाँ पर वेबसाइट का एड्रेस एंटर करेंगे और हम जो भी सर्वर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सर्वर यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और दोस्तों आपको जो है स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक कर देना है। तो हमारी वेबसाइट का टेस्ट यहाँ पर हो रहा है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट का टेस्ट यहाँ पर सक्सेसफुल बताया जा रहा है। मतलब दोस्तों हाल फिलहाल में हमने अपनी वेबसाइट की ये सारी सेटिंग्स की हैं। जैसे ही इनको कुछ टाइम होगा तो ये सारी वेबसाइट की पेजेस हैं वो कैश मोड में चले जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं इसका लोड टाइम जो है 2.0 सेकेंड्स है। वहीं दोस्तों हम जो है जी टी मैट्रिक्स पे इसको जो है फिर से टेस्ट करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं जी टी मैट्रिक्स पे भी जो हमारा पेज स्पीड स्कोर दिखाया जा रहा है 99% दिखाया जा रहा है। वाई स्लो स्कोर आपका 86% दिखाया जा रहा है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि हमने अभी हमारी वेबसाइट पे ये सारी सेटिंग्स की हैं। तो दोस्तों इनको जो है हमारे सर्वर पर कैशिंग मोड पे जाने के लिए थोड़ा सा समय लगेगा। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप भी अपनी वेबसाइट को जो है ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और आपकी वेबसाइट की स्पीड को बूस्ट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, बिकॉज इस तरह के वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.